नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, अपने वादों के अनुसार मैं फिर से झारखंड में जिला स्तर का एक नया वैकेंसी लेकर के सामने आया हूं। कोई भी फेक न्यूज़ नहीं है, 100% रियल न्यूज़ है। ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। आज के वीडियो में डिटेल में जानेंगे क्या अर्हता मांगा गया है, किस प्रकार आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कब से कब तक लास्ट डेट है, सभी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। इस वैकेंसी के बारे में सबसे अच्छा बात यह है कि यहाँ पे किसी भी प्रकार का आपको फीस देने की आवश्यकता नहीं है। आप अपना फॉर्म फिल करके निबंधित डाक या फिर स्पीड पोस्ट के द्वारा भेज सकते हैं, ठीक है। और पहली बार यहाँ पे झारखंड में जिला स्तर के वैकेंसी के लिए नया चीज़ ऐड किया गया है, उसे हम लोग जानेंगे, जिसे देख करके मुझे पर्सनली बहुत अधिक खुशी मिली। पता नहीं आपको खुशी मिलेगा कि नहीं, उस चीज़ के बारे में भी आज की इस वीडियो में बात करेंगे। एक नया कोटेशन यहाँ पे ऐड किया गया है, उसके बारे में बात करेंगे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे, सामने के बेल का आइकन को भी प्रेस करके रख सकते हैं। आप सभी को पता होगा झारखंड में किसी भी कोने में किसी भी प्रकार का वैकेंसी रिलेटेड अपडेट आता है, आपको उसका वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलता है। आप चाहे किसी भी जिले में बिलोंग करते हो, आपके ब्लॉक में या फिर आपके जिले में जब भी कोई भी वैकेंसी आएगा उसका अपडेट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे। इसीलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। अगर आपने इस वीडियो को देखना शुरू कर चुका है लेकिन फिर भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। चलिए चलते हैं डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिस पर। तो देखिए दोस्तों, गृह रक्षक का यहाँ पे वैकेंसी आया है। टोटल जो वैकेंसी है ग्रामीण क्षेत्र का पाँच सौ तैंतीस यहाँ पे वैकेंसी है, जबकि शहरी क्षेत्रों में 175 वैकेंसी है। टोटल मिलाकर के आपको 700 से भी ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसीज देखने को मिलेंगे। डिटेल में जानते हैं क्या है वैकेंसी, किस प्रकार आपको अप्लाई करना है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, झारखंड गृह रक्षा वाहिनी गिरिडीह का यह वैकेंसी है। विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस के नाम से ये वैकेंसी रिलीज किया गया है। गिरिडीह जिला के गृह रक्षा के रूप में नामांकन के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। गिरिडीह जिला के गृह रक्षक के रूप में नामांकन के लिए रिक्तियों के विरुद्ध सुयोग्य उम्मीदवार से विहित प्रपत्र में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ग्रामीण तथा शहरी गृह रक्षक के लिए आवेदन विहित प्रपत्र में भरकर अलग-अलग जमा कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए वैकेंसीज का डिटेल यहाँ पे दिया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में जो वैकेंसीज है, डुमरी क्षेत्रों में है, सरिया क्षेत्र में है, तीसरी, बगोदर, बेंगाबाद, उसके बाद पीरटांड़ में भी है, बिरनी, धनवार, गांडे और गिरिडीह क्षेत्र में सभी मिलाकर के टोटल पाँच सौ तैंतीस है, जिसमें महिलाओं और पुरुष दोनों को मिलाकर के साथ में दिया गया है। शहरी क्षेत्रों में देखिए आप सभी देख पा रहे होंगे, गिरिडीह शहरी क्षेत्रों का जो वैकेंसी है 175 यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं किस प्रकार आपको फॉर्म फिल करना है, क्या-क्या अर्हता मांगा गया है। जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे उम्र सीमा की बात करें तो एक एक दो हज़ार के अनुसार यहाँ पे न्यूनतम उम्र 19 वर्ष होना चाहिए और अधिकतम वर्ष जो है 40 वर्ष तक है और कुछ कुछ यहाँ पे छूट मिलेगा जो कि झारखंड के सभी वैकेंसीज में देखने को मिलता है। शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करें तो ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए न्यूनतम सातवीं पास होना आवश्यक है। शहरी गृह रक्षकों के लिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे न्यूनतम मैट्रिक पास होना आवश्यक है, ठीक है। शारीरिक मापदंड की अगर आप, आप बात करें तो यहाँ पे लंबाई जो है वो पुरुषों की 165 सेंटीमीटर होना चाहिए अगर आप जनरल या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हैं। अगर आप एसटी एससी से बिलोंग करते हैं तो 157 सेंटीमीटर अगर आपका हाइट है तो भी आप फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर सभी के लिए यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। याद रखेंगे पुरुषों के लिए यहाँ पे सीना जो मांगा गया है सेवेंटी सेंटीमीटर सामान्य और ओबीसी के लिए मांगा गया है। साथ में याद रखेंगे एसटी एससी के लिए 76 सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा गया है। वीडियो के अंत तक बने रहें, सभी प्रकार के डिटेल आपको प्राप्त होंगे।
झारखंड में जिला स्तर के वैकेंसी के लिए एक बड़ा बदलाव यहाँ पे देखने को मिला, वो चीज़ अभी डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, ग्रामीण गृह रक्षक के लिए यहाँ पे अभ्यर्थी को गिरिडीह जिला के उस प्रखंड का स्थानीय निवासी होना चाहिए जहाँ से ग्रामीण गृह रक्षक के लिए नामांकन के लिए आवेदन वो कर रहा है। साथ में ये चीज़ जो ऐड किया गया है, इससे पहले के नोटिस में हम लोगों ने नहीं देखा है। इससे पहले भी तीन जिलों का मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका है गृह रक्षकों के लिए, और आगे जो भी जिले बचे हुए हैं उन सभी जिलों में एक एक करके आएंगे। उसके लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखें। आपके ज़िले में जब भी वैकेंसी आएगा उसका अपडेट मैं आपको तुरंत से दे दूंगा। गृह रक्षक का जो टेस्ट होता है बहुत आसान होता है, सभी कोई लगभग लगभग जो अप्लाई करते हैं उसका सिलेक्शन होने का चांसेस रहता है। यहाँ पे देखिए क्या ऐड किया गया है। अपने आवेदन के साथ कार्मिक, प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के पत्रांक संख्या चौदह विविध पंद्रह बाईस दो हज़ार उन्नीस पाँच हज़ार सात सौ बावन दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के अनुसार आवेदक को झारखंड का स्थानीय निवासी होना आवश्यक है। इस लाइन को देख करके मुझे तो खुशी हुआ पर्सनली, पता नहीं आपको खुशी हुआ कि नहीं हुआ, कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, लेकिन मुझे इस लाइन को देख करके खुशी हुआ, ठीक है। शहर शहरी गृह रक्षक के लिए जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे, अभ्यर्थी को गिरिडीह जिला का शहरी क्षेत्र होना आवश्यक है और साथ में इसमें भी कहा गया है कि आवेदक को झारखंड का स्थानीय निवासी होना आवश्यक है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जान लें। बहुत सारे कमेंट आते थे कि दूसरे जिलों के स्टूडेंट भर सकते हैं कि नहीं, उसको क्लियरली इससे पहले जो फॉर्म आ रहे थे उसमें क्लियरली लिखा हुआ नहीं रहता था, लेकिन इसमें क्लियरली लिख दिया गया है कि आवेदक को झारखंड का स्थानीय निवासी होना आवश्यक है, ठीक है।
आगे चले जानते हैं किस प्रकार से आपका चयन होगा। चयन प्रक्रिया की अगर बात करें तो सबसे पहले शारीरिक जांच परीक्षा होगा, जिसमें एक मील का दौड़ होगा, ऊंची कूद होगा, लंबी कूद, शॉर्ट पुट सम्मिलित है, जिसमें देखिए अलग अलग मार्क्स मिलते हैं। यहाँ पे एक मील का दौड़ में अगर पाँच मिनट से पहले या फिर पाँच मिनट में पहुंचते हैं तो बीस अंक मिलेगा, पाँच मिनट से छः मिनट के बीच में पहुंचते हैं तो दस अंक मिलेगा, छः मिनट के बाद अधिक समय लगाते हैं तो उसमें अयोग्य माना जाएगा, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। वहीं महिलाओं के लिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे आठ मिनट या फिर उससे पहले पहुंचते हैं तो बीस अंक दिया जाएगा, आठ मिनट से दस मिनट के बीच में पहुंचते हैं तो दस अंक दिया जाएगा, दस मिनट के बाद अगर पहुँचते हैं तो अयोग्य माना जाएगा। उसी प्रकार ऊँची कूद के लिए भी यहाँ पे कंडीशन दिया गया है। अच्छी प्रकार से आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा। न्यूनतम देखिए चार फीट अगर ऊँची कूद लगाते हैं तो पाँच अंक दिया जाएगा। उसी प्रकार अलग अलग अंक यहाँ पे दिया गया है। आप वीडियो को पॉज करके अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। लेफ्ट साइड पुरुषों के लिए दिया गया है, राइट साइड महिलाओं के लिए दिया गया है। लंबी कूद का भी उसी प्रकार दिया गया है, कितने कूदने पर कितना आपको मार्क्स मिलने वाला है। शॉर्टपुट का भी नीचे दिया गया है, तो देख लीजिएगा। तकनीकी दक्ष में आपको देखिए यहाँ पे तकनीकी दक्ष केवल याद रखेंगे शहरी गृह रक्षकों के लिए है, तो शहरी गृह रक्षकों के लिए दौड़ है, ऊँची कूद है, लंबी कूद है और शॉर्ट पुट है, सभी के लिए अलग अलग मार्क्स यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए हिंदी लेखन क्षमता परीक्षा होगा जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होता है, हंड्रेड मार्क्स का होगा और दसवीं लेवल का यहाँ पे पूछा जाएगा। तीस अंक लाना जरूरी होगा। और तकनीकी दक्ष परीक्षा शहरी के लिए यहाँ पे सेम वही क्वालिफाइंग नेचर का होगा, एक सौ अंक का होगा और आपको तीस अंक लाना जरूरी होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सभी जांच परीक्षाओं के उपरांत आपका जो मेरिट लिस्ट है वो जारी किया गया जाएगा, जिनका भी सिलेक्शन होगा उनको सूचित कर दिया जाएगा, ठीक है। नीचे देखिए आवेदन जमा करने का जो प्रोसेस है वो दिया गया है। विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र पूर्ण रूपेण सही सही भरकर सभी वांछित अनुलग्नकों के साथ निबंधित डाक या फिर स्पीड पोस्ट से निम्न पते पर भेजें। निबंधित डाक या फिर स्पीड पोस्ट से आपको भेजना है। नीचे आपको फॉर्म भी देखने को मिल जाएगा। मैं Telegram चैनल पर फॉर्म को डाल दूंगा, इसीलिए अगर आपने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे लिंक मिल जाएगा या फिर Telegram चैनल के सर्च ऑप्शन पर जा करके, माफ कीजिएगा, Telegram जो ऐप है उसमें सर्च ऑप्शन पर चले जाइएगा, bound2education सर्च कीजिएगा, हमारा चैनल आ जाएगा। वन के के लगभग सब्सक्राइबर है, उसको ऐड कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। उसमें मैं आपको ये फॉर्म डाल दूंगा, फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा, भर करके इस पते पर आपको भेजना है, ठीक है। जिला समाधिष्ठ झारखंड गृह रक्षा वाहिनी कार्यालय चेताडीह गिरिडीह पिन कोड दिया गया है। यहाँ पे आपको निबंधित डाक के द्वारा या फिर स्पीड पोस्ट के द्वारा आप भेज सकते हैं। डेट याद रखेंगे, आवेदन स्वीकार करने की जो तिथि है बीस तीन दो हज़ार तेईस से शुरू हो रहा है और चार चार दो हज़ार तेईस तक चलेगा। अंतिम तिथि के पश्चात आवेदन यहाँ पे स्वीकार नहीं किया जाएगा, इसे आप याद रखेंगे। आवेदक पावती रसीद या फिर प्रवेश पत्र जिला समाधिष्ठ का कार्यालय झारखंड गृह रक्षा वाहिनी चेताडीह गिरिडीह से दिनांक 25 तीन 2023 से लेकर के 9 चार 2023 तक प्रत्येक कार्य दिवस को समय 10 बजे से लेकर के 3 बजे तक प्राप्त कर सकेंगे। किसी भी प्रकार का आपको अगर जानकारी चाहिए तो W W W dot Giridih dot N I C dot in पर जाकर के आप सारी जानकारियाँ यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं नीचे दिखा देता हूँ किस प्रकार आपको फॉर्म को फिल करना है। इस प्रकार का आपको फॉर्म मिलेगा। गिरिडीह जिला के ग्रामीण गृह रक्षकों के नामांकन हेतु आवेदन पत्र विज्ञापन संख्या इस प्रकार से लिखा रहेगा। इसको अच्छे तरीके से आपको फिल करना है। ये फॉर्म आपको Telegram चैनल पर देखने को मिल जाएगा। Telegram चैनल को आप ज्वाइन करके जरूर से रख लीजिएगा, ठीक है। इस चीज़ को याद रखेंगे शहरी के लिए अलग भरना है और अगर आप ग्रामीण के लिए भरना है, भर रहे हैं तो ग्रामीण के लिए अलग फॉर्म है और देखिए नीचे शहरी के लिए अलग फॉर्म है, तो इसे आप याद रखिएगा, शहरी के लिए ग्रामीण में मत भर दीजिएगा। तो इन चीज़ों को आप याद रखिएगा, ठीक है। इस फॉर्म को भर करके आपको जो लिफाफा है उसमें बंद करके जो एड्रेस मैंने बताया है उस एड्रेस में आपको फिल करके सेंड कर देना है, ठीक है। मेरे ख्याल से सारे डिटेल को मैंने शेयर कर दिया है। अगर मेरे से किसी भी प्रकार का डिटेल छूट गया है तो आप कमेंट में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, या फिर किसी भी प्रकार का क्वेश्चन होगा तो कमेंट में आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इसी प्रकार झारखंड में जिस भी जिले में आप निवास करते हैं, आपके जिले में जब भी वैकेंसी आएगा उसका अपडेट आपको तुरंत से मिल जाएगा। इसीलिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके रखें, सामने के बेल के आइकन को भी प्रेस करके रखें। अगर आप Telegram चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन करके रख सकते हैं। वहाँ भी जो भी जॉब रिलेटेड न्यूज़ आता है या फिर झारखंड में शैक्षणिक कोई भी न्यूज़ आता है उसका अपडेट तुरंत से आपको वहाँ पे देखने को मिलता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और bound to education family के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।